हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे और एकदम जो है तैयारी करने के लिए आप रेडी हो गए होंगे, बिकॉज अब जो है सिर्फ छः महीने बचे हैं CUET PG exam के लिए। और अगर आप उनमें से एक है कि आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं पता है कि मैम किस तरीके से जो हम तैयारी स्टार्ट करें, आखिरकार करना क्या होता है CUET PG exam में, सो आज के इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें पता चलने वाली है कि आप क्या-क्या कर सकते हैं इन छः महीनों में और किस तरीके से आपको पहला स्टेप उठाना है। तो अगर आप अपने ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं और या फिर आप अपनी ग्रेजुएशन कर चुके हैं और अब आपका मन बन रहा है कि हम पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, क्योंकि देखो आजकल सिर्फ ग्रेजुएशन से तो कुछ भी नहीं होता, या तो आपको आगे जाके कोई प्रोफेशनल कोर्स करना होता है या फिर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन करनी होती है। तो अगर आपको कोई प्रोफेशनल कोर्स भी करना है, लेट्स से आपको बीएड भी करनी है, एमबीए भी करनी है, या फिर कोई पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स करना है, लेट्स से आपको एमए करनी है, एमएससी करनी है, तो सबके लिए आपको CUET PG exam देना ही होगा, क्योंकि सिर्फ ग्रेजुएशन की आज के ज़माने में कोई वैल्यू नहीं रही है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्किल्स को, अपने प्रोफाइल को आगे बढ़ाना है और एक अच्छी जगह से अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो, कोई प्रोफेशनल कोर्स करते हो, तो उसकी बात ही कुछ और होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगले आने वाले छः महीनों में आपको किस तरीके से चीज़ों को प्रिपेयर करना है। तो अगर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है कि आगे करना क्या है, तो सबसे पहले आप डिसाइड करिए कि आपको करना क्या है, कौन सा पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स जो आप परस्यू करना चाहते हो। आप जो है एमए करना चाहते हो, एमए का किस में करना चाहते हो, हिस्ट्री में करना चाहते हो, पॉल साइंस में करना चाहते हो, ज्योग्राफी में करना चाहते हो, पॉल साइंस में चाहते हो या फिर ज्योग्राफी में चाहते हो, आखिरकार किस चीज़ में एमए करना चाहते हो, या फिर, अ, कोई लैंग्वेज में करना चाहते हो, इंग्लिश में करना चाहते हो, हिंदी में करना चाहते हो, या फिर एमएससी करना चाहते हो, एमएससी करना चाहते हो, या फिर अगर आप आगे जाके एमबीए करना चाहते हो, या फिर आप आगे जाके कोई प्रोफेशनल कोर्स बीएड करना चाहते हो, एलएलबी करना चाहते हो, आखिर आगे करना क्या चाहते हो पहले ये तो डिसाइड करो, क्योंकि उसके अकॉर्डिंगली आप CUET PG exam की तैयारी तभी स्टार्ट करोगे, क्योंकि हर एक कोर्स के लिए अपना अलग क्वेश्चन पेपर कोड है, क्योंकि आपको डिसाइड करोगे तब जाकर आप जो है पेपर दे पाओगे। तो सबसे पहले लेट्स से मेरे को आगे जाके एमए इन हिस्ट्री करनी है, तो मेरे को देखना पड़ेगा कि मेरे को कौन सा क्वेश्चन पेपर कोड में CUET PG का एग्जाम देना होगा। जैसे मैं यहाँ पर क्वेश्चन पेपर कोड आपको दिखा देती हूँ। जैसे अगर आपको, अ, बीएड ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंस करनी है तो आपको C O Q P four zero four का पेपर देना पड़ेगा। लेट्स से आपको बीएड मैथमेटिक्स करनी है तो आपको सी ओ क्यू पी सेवन का पेपर देना पड़ेगा। लेट्स से आपको एम कॉम करनी है, कॉमर्स में जाना है, आगे एम कॉम करनी है, तो यहाँ पर आप एम कॉम वाला भी लिख सकते हो कि क्या आप आगे जाके एम कॉम करना चाहते हो, कॉमर्स वाले को ये भी एक ऑप्शन रहता है, तो उनको कुछ में एग्जाम देना पड़ेगा, उनको जो है C O Q P zero eight में एग्जाम देना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर सारे कोड्स मैंने यहाँ पे मेंशन करे हैं कि आपको किस में देना है। अगर आपको आगे जाके एम एड करनी है तो सी ओ क्यू पी फिफ्टीन देना पड़ेगा। अगर आपको सी ओ क्यू पी, सिक्सटीन दोगे तो आपको एम ए एजुकेशन हो जाएगा। अगर आप आगे जाके योगा में कुछ कोर्स करना चाहते हो, प्रोफेशनल कोर्स, तो आपको सी ओ क्यू पी ट्वेंटी वन में एग्जाम देना होगा। तो वही तो मैं कह रही हूँ, पहला स्टेप है डिसाइड कर लो कि आपको आगे करना क्या है, तभी आपकी हेल्प हो पाएगी। देखो ये दोनों सबसे ज्यादा बच्चे देते हैं, C O Q P eleven, C O Q P twelve. C O Q P eleven वो लोग देते हैं जो कि आगे जाके जनरल एग्जाम, जनरल एग्जाम होता है क्योंकि ये, तो आप आगे जाके एल एल बी करना चाहते हो, फिर bachelor of library and information science करना चाहते हो, डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक स्टडीज करना चाहते हो, Hindu studies, women studies, anthropology, digital society, finance and taxation और कुछ ऐसे मैनेजमेंट के भी कोर्सेज है, तो जिनके लिए रिक्वायरमेंट क्या होती है, सी ओ क्यू पी इलेवन में आपने एग्जाम दिया होना चाहिए। अगर आप आगे जाके जनरल एम बी ए करना चाहते हो, marketing and finance management, tourism, travel, hotel management, business analytics, sales and marketing में कुछ करना चाहते हो, तो आपको सी ओ क्यू पी ट्वेल्व का एग्जाम देना होता है। तो सी ओ क्यू पी ट्वेल्व और सी ओ क्यू पी इलेवन सबसे ज़्यादा डिमांड में रहते हैं क्योंकि ये दोनों जो है सबसे ज़्यादा लोग जो है एग्जाम देते हैं इसमें, तो इसमें कॉम्पिटिशन भी बहुत बड़ा रहता है, तगड़ा रहता है, मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर लाना होता है। ठीक है, रही बात, इतनी समझ आ गई, इतनी सारी चीज़ें, सबको बात क्लियर है। चलिए तो पहले आप डिसाइड कर लो कि आपको करना क्या है, क्योंकि अब वो डिसाइड हो जाएगा तो आप देख सकते हो कि आपके पास कितने क्वेश्चन पेपर कोड है जिनमें आप एग्जाम दे सकते हो। यहाँ पे मैंने पूरा जो है एड ऑन कर रखा है। लेट्स से अगर आपको माइक्रो बायोलॉजी में जो है कुछ करना है आगे जाके पोस्ट ग्रेजुएशन, तो आपको S C Q P zero three में देना होगा। केमिस्ट्री में करना चाहते हो तो S C Q P zero eight देना होगा। अब ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है, S C Q P zero nine, ये भी बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं। कंप्यूटर साइंस वाला, इन आई टी में सेक्टर में जाना चाहते हो, computer application, data analytics, cyber security, सबके लिए आपको S C Q P zero nine, ये भी का, काफ़ी ट्रेंडिंग कोर्स है, क्योंकि आजकल सब बच्चों को लगता है ना कि भाई पैसा कमाना है, और पैसा कहाँ पर है, डेटा साइंस, कंप्यूटर साइंस, इन सब में बहुत पैसा है, तो सब लोग मास्टर्स इसमें करना चाहते हो, तो इसका भी कोर्स हमारे पास अवेलेबल है। मैं कोर्सेज के बारे में आगे बताऊंगी, तो आप जो है अभी थोड़ा पहले देख लो, डिसाइड कर लो करना क्या है। ठीक है, डिसाइड कर लोगे, साइंस वाले बच्चे इनमें से डिसाइड कर लेंगे, ये सारे क्वेश्चन पेपर कोड है, आपको किस में मास्टर्स करनी है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने मेंशन करी है। ह्यूमैनिटीज़ वालों के लिए, जैसे किसी बच्चे को जो है ज्योग्राफी में मास्टर्स करनी है तो उनको H E Q P zero eight देना पड़ेगा, कि हिस्ट्री में करनी है H E Q P zero nine देना हो। हिस्ट्री में आप स्पेसिफिकली पढ़ाते हो, आपने देखी होंगी क्लासेस, है ना, तो ये मैं पढ़ाती हूँ। वहीं पर आप देख लोगे अगर आपको किसी को फिलोसफी में करनी है तो उनको H E Q P sixteen देना होगा, किसी को H E Q P eighteen देना है तो यहाँ पे स्वाति मैम पढ़ा रही है H E Q P eighteen, political science में आपको देना होगा। तो आपको पहले डिसाइड करना है कि कौन सा क्वेश्चन पेपर कोड आपको चूज करना है। लिस्ट बहुत बड़ी है। एमटेक करना चाहते हो, अगर एमटेक आप डेटा साइंस में करना चाहते हो तो आपको M T Q P zero four देना होगा। एमटेक अगर आप electronics, communication, food engineering, technology में करना चाहते हो तो M T Q P zero six, M T Q P zero five देना होगा। तो ये एमटेक और हायर स्टडीज़ के लिए है, यहाँ पर आप देख सकते हो। आचार्य कोर्सेज के लिए जो है, अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए आगे जाना चाहते हो तो आपको ये वाला एग्जाम देना होगा। अब सेकंड स्टेप क्या होता है, सेकंड स्टेप होगा कि आपको अब अपना सिलेबस देखना पड़ेगा। अब आपने फाइनली डिसाइड कर लिया। अब अच्छा, ये भी अब बच्चों को कंफ्यूजन रहती है कि क्या मैम मैं एक से ज़्यादा कोर्सेज में जो है कर सकता हूँ। तो अगर लेट्स से कि मैं एक ह्यूमैनिटीज़ की स्टूडेंट हूँ, मैं चाहती हूँ, मैंने बीए करी है नॉर्मल, बट मैं चाहती हूँ कि यार मैं कंफ्यूज हूँ कि एमए हिस्ट्री में करूँ या ज्योग्राफी में करूँ या पॉल साइंस में करूँ, तो आप एक से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर कोड में एग्जाम दे सकते हो। लेट्स से आप एमए हिस्ट्री के लिए भी प्रिपेयर करो, एमए पॉल साइंस के लिए भी प्रिपेयर करो। ऐसे बहुत सारे बच्चे करते हैं। जैसे मेरे एक दो तीन बच्चे हैं जो क्या कर रहे हैं सी ओ क्यू पी ट्वेल्व के लिए एम बी ए के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं और बी कॉम के बाद एम कॉम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर एम कॉम में अच्छा कॉलेज मिल जाएगा तो वो एम कॉम कर लेंगे, एम बी ए में अच्छा कॉलेज मिल जाएगा तो एम बी ए कर लेंगे। तो इस तरीके से आप चार क्वेश्चन पेपर कोड मैक्सिमम में एग्जाम दे सकते हो। तो अगर आप एक से ज़्यादा अपने ऑप्शन खुले रखना चाहते हो तो आप एक से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर कोड चूज कर सकते हो। उसके बाद सबसे बा, दूसरी बात आती है, अपना सिलेबस चेकआउट करो कि सिलेबस में क्या चीज़ पूछी गई है। सबका सिलेबस जो आपको C U E T P G Samarth, C U E T P G Samarth पर आपको जो है सिलेबस मिल जाएगा। CUET PG आप डालेंगे समर्थ और आप जो भी क्वेश्चन पेपर चूज करोगे उसके आगे जो है डाल देना, लिख देना। जैसे एच यू क्यू पी मैं हिस्ट्री पढ़ाती हूँ, आपने लिखा H U Q P zero nine, तो आपको वहाँ पर उसका सिलेबस दिख जाएगा। कोई सा भी आपको क्वेश्चन पेपर कोड है, आप C U T P G Samarth डालना और क्वेश्चन पेपर कोड डाल देना, आपको जो है पीडीएफ दिख जाएगी, आप सिलेबस जो है चेकआउट करो। अब आपने सिलेबस चेकआउट कर लिया तो आप देखोगे कि यार कितनी चीज़ें मुझे आती है, क्या चीज़ इसमें ज़्यादा पूछी जा रही है, अरे ये तो कुछ अलग है, ये तो कुछ अलग है, ये तो मुझे समझ नहीं आया। तो आपको पता चलेगा कि वेयर do you stand, क्योंकि सिक्स मंथ्स है अभी। तो आप सिलेबस चेकआउट करने के बाद क्या करोगे, आप अपनी preparation को स्टार्ट करोगे। आप preparation को स्टार्ट करने के अलग-अलग तरीके हैं। आप एक जो है खुद भी स्टार्ट कर सकते हैं, सेल्फ सेल्फ स्टडी आप कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन बहुत ही बढ़िया तरीके से करा, अरे बहुत ही ज़्यादा पढ़ाई करी है, सब कुछ आता है ग्रेजुएशन की, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ग्रेजुएशन की है और कुछ हायर लेवल की भी है एंट्रेंस एग्जाम में, तो वो डिपेंड करता है कोर्स टू कोर्स, आप कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में एग्जाम देने वाले हो। तो आप सेल्फ स्टडी के माध्यम से भी जो अपने preparation को स्टार्ट कर सकते हो। सिक्स मंथ्स में आप अपने नोट्स बनाइए, ठीक है। सिक्स मंथ्स में आपको क्या करना है, आपको स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स अपने लग कर नोट्स बनाने हैं, नोट्स बनाने हैं आपको, नोट्स मेकिंग करनी है। फिर लास्ट में जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज लगानी है, टेस्ट सीरीज मॉक टेस्ट जो है लगानी है। अब आधे बच्चों का ये भी डाउट आएगा, मैम आखिरकार पैटर्न क्या है, तो पैटर्न देखिए 75 क्वेश्चंस आते हैं जो कि आपको 105 मिनट्स में करने होते हैं और 300 मार्क्स का टोटल पेपर होता है। 300 में से आपको मैक्सिमम, अब डिपेंड करता है अलग अलग कट ऑफ है अलग अलग क्वेश्चन पेपर कोड की, तो आप कौन से कौन से कौन, कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में देने वाले हो, कट ऑफ उसके ऊपर डिपेंड करती है। तो आप तो या तो सेल्फ स्टडी कर सकते हो। अगर आपके पास सेल्फ स्टडी का टाइम टाइम नहीं है, you want more structured more efficient strategy, और आपको पता, आपको चाहिए कि यार कोई हमें बताता रहे, हमें कंटेंट प्रोवाइड करता रहे, हमें गाइड करता रहे, हम सिर्फ एक घंटा बैठेंगे और पढ़ाई करेंगे क्योंकि हमारा कॉलेज है, हमारी और भी चीज़ें चल रही है, हमारी जॉब है, हम कंटेंट को अलग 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 जगहों से नहीं ढूंढ सकते, तो यहाँ पर फिर आपकी हेल्प करने के लिए हम आएंगे। तो अड्डा 247 आपके फिर हेल्प करेगा, बिकॉज बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं दे वांट कि यार हमें हमें हमारे पास सिर्फ एक दो घंटे हैं, उसमें हम मैक्सिमम टू मैक्सिमम एफर्ट्स अपने डालना चाहते हैं, हमें यहाँ वहाँ नहीं भटकना, हम एक जगह पर एक प्लेटफॉर्म पर रहकर तैयारी करना चाहते हैं। तो उसके लिए जो है बस बेस्ट रहेगा कि आप कोर्सेज पे देखिए। अब मैं एक बार कोर्सेज पे नज़र आपको डलवा देती हूँ कि आपके पास कौन कौन से कोर्सेज जो है अवेलेबल है। तो अगर आप अड्डा 247 की वेबसाइट पर जाएंगे, नॉर्मल अड्डा की ऐप डाउनलोड करेंगे या वेबसाइट पर जाएंगे, तो आप ऑल कोर्सेज पे जाइएगा, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में जाइएगा, CUET PG कॉलम में जाइएगा, CUET PG इधर ऑप्शन में जाइएगा, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ कि कौन-कौन से कोर्सेज आपके पास अवेलेबल है। अगर आपको L E Q P zero one करना है तो इंग्लिश का विस्तास बैच यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आपको, अ, पॉलिटिकल साइंस में करनी है पोस्ट ग्रेजुएशन तो आपके पास नीव बैच अवेलेबल है जो कि H Q P eighteen है। अगर आपको computer science, information technology, M C A वगैरह करनी है तो S C Q P zero nine है काल की बैच। अगर आपको हिस्ट्री करनी है तो H E Q P zero nine Abhimanyu batch भी अवेलेबल है। Rudra batch C O Q P twelve, Dronacharya batch C O Q P eleven, Sangharsh batch जो है हिंदी के लिए L E Q P zero two, तो ये सारे बैचेस जो है इनके लिए अवेलेबल है। यहाँ पर आप देख सकते हो पी जी, इकोनॉमिक्स का भी बैच यहाँ पर अवेलेबल है सी ओ क्यू पी टेन। तो यहाँ पर आप देख रहे हो महापैक भी आपके पास अवेलेबल है। महापैक का मतलब होता है कि ये आप एक बार खरीद लोगे तो जो भी नए बैचेस आएंगे सी ओ क्यू पी इलेवन का खरीदते हो तो जो भी कुछ नया आएगा आपको सब मिलेगा। सी ओ क्यू पी इलेवन और सी ओ क्यू पी ट्वेल्व में तो आपको किताबें भी मिलती है, बुक्स भी आपको यहाँ पर मिल रही है इन दोनों बैचेस में, ठीक है। वहीं पर अगर आप सिर्फ बुक्स लेना चाहते हो तो वो वाला भी ऑप्शन है। लेट्स से अब अगर आप इनको खरीदना चाहते हो, लेट्स से आप खरीदना चाहते हो सी ओ क्यू पी ट्वेल्व बैच को, ठीक है, आप लेट्स से एम बी ए करना चाहते हो और एम बी ए का बैच खरीदना चाहते हैं तो अभी जो है ग-, गणेश चतुर्थी के अवसर पर अभी जो हमारे यहाँ पे डिस्काउंट भी चल रहा है, तो आप जो है खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको देवा 47 कूपन कोड दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर 47 डिस्काउंट मिल रहा है, बट वी वांट और डिस्काउंट मिल जाए तो आप यहाँ पे क्या लगाएंगे, यहाँ पर आप जो है कूपन कोड लगाएंगे। सो कूपन कोड लगाते ही आपको जो है यहाँ पे और फर्दर डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको कोड क्या लगाना है, आपको कोड लगाना है आशी ट्वेंटी, मेरा नाम आशी है, डबल ए एस एच आई, और ट्वेंटी अगर आप लगाओगे तो यहाँ पर आप देखोगे तो आपको ये कोर्स कितने का पड़ जाएगा, सिर्फ और सिर्फ seven thousand eight hundred fifty seven का मिल जाएगा, मतलब आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आप ऐप से करते हो तो फर्दर वन परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा, बिकॉज ऐप के थ्रू फर्दर वन परसेंट मिलता है, तो ये आपको सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड समथिंग का जो है पूरा कोर्स पड़ जाएगा। तो सभी कोर्सेज पर अभी डिस्काउंट चल रहा है और अभी बिल्कुल एकदम सही मौका है, सिक्स मंथ्स आपके पास पड़े हैं, आपको ये पूरा जो है मार्च में आपका एग्जाम होगा तो आपके पास अच्छा खासा मौका है, अभी से आप प्रिपेयर करो, प्रैक्टिस करो और चीज़ों को करो, फिर आप कंटिन्यू करके जो जैसा आप चेकआउट करते हो चीज़ों को खरीदते हो आप वहाँ से कर सकते हो। अगर आप जो है चाहते हो कि मैम हमें कोर्स नहीं लेने का मन है, वी वांट कि प्रैक्टिस करना, किताबें मिल जाए, तो किताबें भी आपको यहाँ पे मिल सकती है। CUET PG की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जनरल पेपर की, सी ओ क्यू पी ट्वेल्व की, सी ओ क्यू पी ट्वेल्व की टेन वाला मॉक्स है, ट्वेंटी मॉक्स है, सी ओ क्यू पी इलेवन है, जूलॉजी के मॉक्स है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपके पास इकोनॉमिक्स की टेस्ट सीरीज है, इंग्लिश लैंग्वेज की टेस्ट सीरीज है, मैथमेटिक्स की टेस्ट सीरीज है, जनरल पेपर की टेस्ट सीरीज है, B Ed C O Q P zero three की है, H E Q P eighteen की है, इंग्लिश की है, वहीं पर सेक्शनल मॉक टेस्ट है, सिक्सटी सेक्शनल मॉक टेस्ट यहाँ पर पीजी के आपके पास अवेलेबल है। जैसे अगर आप लेट्स से B Ed C O Q P zero three लेना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, eight, eight seven nine rupees का है, बट यहाँ पर अगर आप यहाँ पर कूपन कोड लगाएंगे तो यहाँ पर ये भी आपको जो है सस्ता पड़ जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे लगाते हो तो आप ये देख रहे हो एट ट्वेंटी नाइन का ये पड़ गया, फिफ्टी परसेंट ऑफ जो है हो गया इस पर। तो आप कंटिन्यू करके इनको जो है खरीद सकते हो। बुक्स भी आपके पास अवेलेबल है, यहाँ पर मैं आपको बुक्स भी दिखा देती हूँ। अगर आपको बुक्स खरीदनी है तो बुक्स यहाँ पर आप देखोगे ये वाली बुक्स अवेलेबल है। C O, C O Q P twelve की बुक्स भी है, सी ओ क्यू पी इलेवन का कंप्लीट बुक किट आपके पास अवेलेबल है और मात्र एट ट्वेंटी यहाँ पर फर्दर आप आशी ट्वेंटी लगाओगे तो और जो है ये फर्दर कम हो जाएगा, सेवन हंड्रेड समथिंग की जो आपको ये बुक्स पड़ जाएगी, ठीक है। तो थर्ड स्टेप हम यहाँ पर आए थे तो मैंने आपको बताया था कि आपको अपनी preparation स्टार्ट करनी है। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आप किस तरीके से preparation करना चाहते हैं, सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं या फिर किसी प्लेटफॉर्म की जो है मदद लेना चाहते हो। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर टोटली, सिलेबस देखने के बाद ही आप डिसाइड कर पाओगे। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट स्टेप ये करना है कि आपकी सारी तैयारी हो जाएगी। आपको सारी तैयारी करने के बाद जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रैक्टिस करनी है। आपके एक बार नोट्स बन जाए तो आपको जो है प्रैक्टिस करनी है, मॉक टेस्ट देने हैं और आपको पी वाई क्यूज़ रिवाइज करने हैं। फिर बाद में ये आपको स्टेप्स जो है करने। पी वाई क्यूज़ आप स्टार्टिंग में भी एक बार देख सकते हैं, पैटर्न आपको पता चल जाएगा, लेवल आपको पता चल जाएगा और लेवल अब धीरे धीरे बढ़ ही रहा है क्योंकि कंपटीशन जब CUET PG का बढ़ता जा रहा है, लोग अवेयर होते जा रहे हैं कि हाँ अगर हमें पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है तो हमें जो है CUET PG का एग्जाम देना ही पड़ेगा। तो I hope आपको सारी चीज़ें जो समझ आ गई है, ठीक है। वहीं पर अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप जो है आ, मेरे को मेल कर सकते हैं अगर आपका कोई भी डाउट है किसी क्वेश्चन पेपर कोड को लेकर कि मैम कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में हम एग्जाम दें, अगर हमें इसमें मास्टर्स करनी है, इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है, या फिर कोई भी आ, किसी कोर्स से रिलेटेड कोई डाउट है कि सी ओ क्यू पी इलेवन क्या है, सी ओ क्यू पी ट्वेल्व क्या है, कौन से भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड डाउट है तो आप मुझे जो है मेल कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी है Aashi dot Sharma, Aashi dot Sharma at the rate Adda, at the rate adda two four seven dot com. आपको जो है मैं बहुत जल्द जो है रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा, आपके डाउट सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। आप इसमें मुझे मेल करके अपनी क्वेश्चन जो है पूछ सकते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप अपने कमेंट्स डाल सकते हैं अगर कोई डाउट है, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगी प्रॉपर गाइडेंस और प्रॉपर मेंटरशिप आपको जो प्रोवाइड करने की। और वहीं पर अगर आप कोई कोर्स लेना चाहते हैं तो कोर्स के लिए आप यहाँ पर जो है कूपन कोड आशीर्वाद यूज़ कर सकते हैं। वहीं पर इस वीडियो के माध्यम से बस मैं यही बताना चाहूँगी कि अब जो है टाइम जो है काफ़ी कम रह गया, सिक्स मंथ्स है और सिक्स मंथ्स में देखो बहुत सारी चीज़ें आती रहती है, फेस्टिवल सीजन आ जाएगा, बहुत सारी चीज़ों में बिजी हो जाते हो, तो अभी से थोड़ा थोड़ा अगर आप पढ़ोगे, क्योंकि I am assuming कि जो भी CUET PG देने वाला बच्चा है वो फ्री तो है नहीं, वो कुछ ना कुछ कर रहा है, या तो जॉब कर रहा है या फिर आ, वो ऑलरेडी ग्रेजुएशन कर रहा है, अपनी पढ़ाई भी कर रहा है, तो उसके साथ साथ चीज़ों को मैनेज करने के लिए सिक्स मंथ्स आपके पास इनफ है, आप उनको जो आराम से यूटिलाइज़ कीजिए। अभी से तैयारी करिए तो आपको जो है एक अच्छा अच्छा कॉलेज या पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए मिल जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको और कोई भी डाउट है तो do let me know in the comment section. तो ऐसे वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। सो चल देन, आप सब लोग अपना ध्यान रखिए। टाटा, टेक केयर, बाय बाय।